Hi everyone, welcome welcome back to my channel. This is FashionViewChetna और आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक और तरीके का RAJPUTI make up look. जो पिछला वाला मैंने मेकअप लुक बताया था उससे एक दो स्टेप मैंने चेंज किए हैं। सो ये वाला मेकअप लुक जो है आप सगाई में, शादी में और पार्टी में कर सकते हो। कोई ज़्यादा डिफ़िकल्ट मेकअप नहीं है, सिर्फ एक दो स्टेप मैंने चेंज किए यहाँ पे शिमर आई शेडो लगा के, अदरवाइज़ पूरा मेकअप जो है वो सेम है। और दूसरा चेंजेस मैंने ये किया है कि मैंने रखड़ी की जगह यहाँ पे मांग टीका लगाया और ये जो माथा पट्टी वो सेम लगाई है और यहाँ पे मैंने झुमके वगैरह की जगह मैंने ये जो लॉन्ग इयरिंग्स होते हैं वो वियर करा है, नोज पिन वियर करी है। सो ये वाला मेकअप जो है आप सगाई में, शादी में कर सकते हो। एंड अभी जो मैंने ड्रेस वियर कर रखी है वो मेरी मम्मी की है, जो कि 16 से 17 साल पुरानी है। मेरे पापा लेकर आए थे मेरी मम्मी के लिए, लेकिन ये ड्रेस मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, इसलिए मैं अपनी मम्मी से इसको लेकर आ गई हूँ। एंड मैं आपको बता दूँ कि मेरी शादी के हल्दी फंक्शन में भी मैंने इस ड्रेस को वियर किया था, मेरी बहन की शादी में भी मैंने इस ड्रेस को वियर किया था और उससे भी कहीं ज़्यादा बार मैंने इस ड्रेस को वियर कर रखा है। एंड मेरी इच्छा है कि जब मेरी बेटी बड़ी हो जाए तो वो भी इस ड्रेस को वियर करे। You know old is gold. So ये बहुत पुरानी ड्रेस है, लेकिन इसका लुक जो है बिल्कुल भी नहीं चेंज हुआ है। मतलब ऐसा लगता है कि अभी नई ड्रेस बनवाई है। सो इसका कलर, इसका जो डिज़ाइन है और ये जो गोटा पत्ती की जो ये डिज़ाइन है वो बहुत ही ज़्यादा यूनिक लगती है मुझे, इसलिए मैंने एक ड्रेस जो है वो सेव करके रख रखी है। आप भी चाहो तो अपनी दादी की या नानी की या दादी सास की ऐसी पुरानी ड्रेसेस हैं, ड्रेसेस अगर आप वियर करोगे तो बहुत ही अच्छी लगेगी, क्योंकि अभी पुरानी फैशन है वो सारी नई हो चुकी है। सो आप ऐसी पुरानी ड्रेसेस पहन के उन पे मेकअप लुक ट्राई कर सकते हो। सो, फ़िलहाल के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ एक RAJPUTI make up look जो कि बहुत ही सिंपल है एंड बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। सो, बिना देरी करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइस।
सबसे पहले आप अपने फेस को बहुत अच्छे से वॉश कर लें और आपका फेवरेट सीरम और मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लें। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ कलर बाय का प्राइमर, जो कि बहुत ही ज़रूरी है पोर्स को मिनिमाइज़ करने के लिए। देन अप्लाई कर रही हूँ पैक का foundation इन this shade, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और स्पॉन्ज ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं इसे जो है डैप डैप करके अपने Foundation को स्किन पे लगा रही हूँ। और उसके बाद में मैं यूज़ कर रही हूँ कंसीलर, जो कि मेरी अंडर आई पे अप्लाई करूँगी। मुझे ज़्यादा डार्क सर्कल नहीं है, बट मैं थोड़ा सा अप्लाई कर रही हूँ ताकि अच्छे से हाईलाइट हो जाए आईज़। और स्पॉन्ज ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से उसे भी डैप कर लूँगी। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ लॉरियल का कॉम्पैक्ट, जिसको एक पाउडर ब्रश की हेल्प से थोड़ा सा Foundation को सेट करने के लिए अप्लाई कर रही हूँ। देन मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का ये न्यूड पैलेट, जिसमें से ब्लैक कलर पिक कर रही हूँ मेरी आईब्रोज़ को सेट करने के लिए, और थोड़ी बोल्ड आईब्रो मैं सेट करूँगी, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद मैं स्पुली की हेल्प से अपनी आईब्रो को अच्छे से सेट कर लूँगी। देन मैंने पिक किया है मिलानी का एक 3 पैक blush and contour palette, जिसमें से मैं सबसे पहले एप्पल ऑफ द चीक पर आ, अपना ब्लश अप्लाई कर लूँगी। देन उसके बाद मैं एक कॉन्टोर ब्रश की हेल्प से अपनी जॉ लाइन की, और आपको जब कॉन्टोरिंग करनी है तो आपके फेस को इस टाइप से बनाना ताकि कॉन्टोरिंग अच्छे से हो जाए और आपका फेस बहुत ही स्लिम दिखे।
जब आपकी कॉन्टोरिंग कंप्लीट हो जाती है तो अगर आपको हाईलाइट करना है आपको फेस को तो आप हाईलाइट कर सकते हो। जैसे कि मैंने बताया थ्री पैक मेबलिन Foundation है। देन उसके बाद में मैं लैक्मे एब्सोल्यूट का ये आई शेडो पैलेट पिक करी जिसमें से मैंने दो कलर बताए ब्राउन एंड पिंक। बहुत ही लाइट लाइट आई शेडो अप्लाई करूँगी, मुझे कोई डार्क आई शेडो अप्लाई नहीं करना है, इसलिए मैं बहुत ही लाइट अप्लाई करूँगी। अगर आपको डार्क पसंद हो तो लगा सकते हो, वैसे राजपूती मेकअप में लाइट आई शेडो ही अच्छा लगता है, मैं आपको बता देती हूँ। तो मैं लाइट आई शेडो अप्लाई करूँगी। देन उसके बाद में मेरे पास एक स्विच ब्यूटी का जो ग्लिटर है उसको मैं अपनी आधी आई पर अप्लाई करूँगी। आप समझ पा रहे हो मैं किस टाइप से अप्लाई कर रही हूँ। तो आधी आई तक मैं ग्लिटर को अप्लाई कर लूँगी। इससे थोड़ा सा हैवी मेकअप दिखेगा आइज़ का, ताकि आप सगाई में या शादी में अप्लाई कर सको। सो मैंने अपनी ये अप्लाई किया है ग्लिटर, हाफ आई में अप्लाई किया है। उसके बाद मैं लैक्मे एब्सोल्यूट का आईलाइनर अप्लाई करूँगी, जो जहाँ पे जो आईलाइनर आईलाइनर मैं बनाऊँगी वो थोड़ा बोल्ड बनाऊँगी। एंड आप देख सकते हैं एक आई पे मैंने ड्रॉ कर लिया है एंड ऑफ कैमरा मैं सेकंड आई पे भी अप्लाई कर लूँगी। तो आपको इस टाइप से बोल्ड आईलाइनर ड्रॉ करना। उसके बाद मैं प्लम का काजल ले रही हूँ जिसे मैं अपनी आधी आई तक बोल्ड करूँगी। देन फर्दर जो इनर कॉर्नर है आई पर वहाँ पे लाइट काजल लगाऊँगी। और इसके पीछे एक स्मजर आता है, उसकी हेल्प से आपको काजल को स्मज कर सकते हो, बट मैं सेपरेट स्मजर यूज़ करती हूँ अपनी काजल को स्मज करने के लिए। तो आप देख रहे हो कि मैंने काजल अप्लाई कर लिया है, ऑलमोस्ट मेरा काजल लग चुका है। अब मैं एक स्मजर ले रही हूँ और सेपरेट स्मजर लिया है मैंने, और उसको अपनी जहाँ पे मैंने बोल्ड काजल अप्लाई किया है वहाँ पे मैं स्मजर यूज़ करके लगा लूँगी। अब मैं लॉरियल का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ अपनी आई लैशेज़ को वॉल्यूम बढ़ाने के लिए। सो, अगर आपको फेक लैशेज़ पसंद हो वो भी लगा सकते हो, मैं यूजुअली पसंद नहीं करती हूँ इसलिए मैं मस्कारा लगा रही हूँ। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ लैक्मे की लिपस्टिक, आपको शेड नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बहुत ही खूबसूरत सा चेरी रेड कलर है जो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। सो लिपस्टिक अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद में मैंने अप्लाई की है बिंदी, और अब मैं नेक पीस वियर कर रही हूँ, एक सिंपल सा नेक पीस। मेरे पास कोई गोल्ड गोल्ड ज्वेलरी नहीं है, सो जो भी मेरे पास मिनिमल ज्वेलरी है मैं वही वियर कर रही हूँ। तो उसमें भी आप अपना लुक को बहुत ही अच्छे से बना सकते हो। अगर आपके पास जैसी भी आर्टिफिशियल ज्वेलरी हो वैसे वियर कर सकते हो। सो मैं यहाँ पे मांग टीका वियर कर रही हूँ। देन माथा पट्टी लगाऊंगी जो कि मुझे बहुत अच्छी लगती है, थोड़ी पीछे लगाऊंगी। अगर आपको पसंद हो आगे लगाना तो भी लगा सकते हो आप। सो मेरा ऑलमोस्ट लुक मेकअप लुक जो है कंप्लीट हो चुका है। लुक कंप्लीट होने के बाद मैं अपनी ओढ़नी सेट कर लेती हूँ। सो ओढ़नी के लिए मैंने नॉर्मल सा अभी आ, सर पे पल्लू उतना ही रखा है, बाद में आप फ्रंट पटली एंड पल्लू लगा सकते हो। सो ये मेरा फाइनल लुक है। आपको कैसा लगा? मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा, आपको कैसा लगा बताना ज़रूर, क्योंकि मेरी मम्मी की ये ड्रेस, इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, डिज़ाइन भी एवरीथिंग बहुत अच्छा है। और एवरी टाइम जब भी मैं इसको पहनती हूँ तो मुझे एक अलग ही लुक लगता है, इतनी प्यारी है। तो मैंने जैसा कि बोला ओल्ड इज़ गोल्ड, सो बहुत बहुत अच्छी लगती है। एंड आपको मेरा मेकअप लुक कैसा लग रहा है कमेंट करके बताना। Okay guys.
सो गाइज़ अभी आपने देखा कि मैंने किस तरीके से मेकअप किया और किस तरीके से आप लोगों के साथ शेयर किया। अगर आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा हो मेरा मेकअप तो जैसे कि आपको पता है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और नीचे कमेंट करके भी बताना है कि आपको मेरा लुक, मेरी ड्रेस और मेरा मेकअप कैसा लगा। और फर्दर आप और भी चेंजेस करके देखना चाहते हो राजपूती मेकअप को तो भी आप मुझे बता सकते हो। एंड अभी यूनि अभी थोड़े समय टाइम पहले मैंने राजपूती साड़ी को कैसे स्टाइल करें वैसा रील डाला था instagram पे, तो आपने देखा होगा। अगर आप राजपूती साड़ी पर भी किस टाइप से मेकअप करें वो भी देखना चाहते हो तो भी मुझे कमेंट करके बताना गाइज। और आपको मेरे इस टाइप के वीडियो कैसे लग रहे हो वो भी मुझे कमेंट करके बताना। सो मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys, bye bye.